नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, गंगा dhoop puja यानी कि Ganga Dussehra के दिन Dhoop Puja आप किस तरीके से करेंगे, सहज सरल रूप से अपने घर पे किस तरह से करेंगे और नदी किनारे जाकर किस तरह से करेंगे, ये आप लोगों ने, कई लोगों ने पूछा है। तो पुष्करिणी नदी किनारे यानी कि कोई भी नदी के किनारे जाकर आप कर सकते हैं। और जिनके घर के पास जो है गंगा नदी है, माँ गंगा है, वो तो भाग्यशाली है, वो वहाँ पर जाकर ही जो है पूजन कर सकते हैं। पर कोई भी जल हो, तो मतलब कोई भी पुष्करिणी हो, कोई भी नदी हो, वहाँ पर जाकर ही आप पूजन कर सकते हैं। वही जो है गंगा स्वरूप होता है। हर नदी को ही, हर जल स्रोत को ही जो है हम गंगा स्वरूप मान के ही पूजा करते हैं भारत में। तो इसलिए पुष्करिणी की, जिन गांव में जो है नदी नहीं है पर पुष्करिणी है बड़ी से, तो उन्हें ही जो है गंगा माँ मानकर जो है पूजन किए जाते हैं। और एक क्या होता है नदी किनारे के विषय, यहाँ पर जैसे बहुत सारे लोग ने मुझे कहा है कि दादा हम लोग फ्लैट में रहते तो हम लोग कैसे पूजा करेंगे। ये हर साल ही ये सवाल रहता है असल में जो है। तो एक बात तो है कि अभी देखिए गंगा आपके पास है, मतलब गंगा माँ, जैसे मैं कोलकाता में रहता हूँ तो मेरे यहाँ से गंगा में पहुँचने में जो है, माँ गंगा तक पहुँचने में 25 से 30 मिनट ही लगते हैं। 25 से 30 मिनट ही लगते हैं बिल्कुल जो है, इससे ज़्यादा नहीं लगते हैं अगर हिसाब किया जाए तो। पर क्या होता है कि हर समय कई सारे कारण, कई सारे विषय आदि के कारण जो है जाना मुश्किल होता है। जो लोग एकदम गंगा किनारे हैं, जिनका घर एकदम गंगा किनारे है, मतलब गंगा के किनारे ही वो है या फिर 5 मिनट की दूरी पर है, चलकर जा सकते हैं, उनके विषय अलग है। पर जैसे कि मेरे यहाँ से थोड़ा जैसे कि 25-30 मिनट का रास्ता है, तो यहाँ पर भी दूर नहीं है, पर फिर भी जो है कई सारे कारण से जाना आदि जो है कई समय जो है नहीं हो पाता है। तो वो लोग भी किस तरह से जो है घर पे पूजन कर सकते हैं, वही जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा आज इस वीडियो में। तो पहली बात जो है, देखिए आप घर पर जो अगर पूजन कर रहे हैं तो आप एक बड़े से पीतल के गमले में जो है आप नॉर्मल जल, गंगा जल भरने की आपको आवश्यकता है ऐसा नहीं है, क्योंकि आपके आसपास अगर मतलब गंगा नदी नहीं है या फिर जो है नदी आदि नहीं है तो आपको उतने जल कहाँ से मिलेंगे। तो आप नल के जल से ही जो है, नल के जल से ही जो है आप उस पूरे गमले को भरिए। एक बात मैं आप लोगों को कह देता हूँ, इस बात का आप लोग बहुत ध्यान रखिएगा, जो कि ज़्यादातर लोग नहीं रखते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि गंगा जल में जो है नॉर्मल जल मिला देते हैं। ये सही नहीं है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। इसे कुकुर मूत्र समान कहा गया है, कुकुर मूत्र समान। अगर गंगा जल होना है तो वो पूरा गंगा जल होना चाहिए। अगर जो है वो आप नॉर्मल जल ले रहे हैं, नल का जल ले रहे हैं, कुएं का जल ले रहे हैं, तो वही जल आपका पूर्ण होना चाहिए, उसमें गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले हस्मिन सन्निधिं कुरु। इस तरह से जो है तीर्थ के सारे जल के आवाहन करने चाहिए, सप्त नदियों के जल के आवाहन करने चाहिए, तो वही जो है वो गंगा जल हो जाता है। तो उसमें आप पूजन कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। तो अगर गंगा जल है तो पूर्ण गंगा जल करना होगा, नल के जल है तो पूर्ण नल के जल से ही जो है उस पात्र को आपको भरना चाहिए। आप पीतल के गमले में जो है ये कर सकते हैं, या फिर आप जो है शंख पात्र में भी, शंख पात्र जो होते हैं उसमें भी जो है आप कर सकते हैं। शंख पात्र में भी आप जो है ये कार्य आप कर सकते हैं, मतलब माँ गंगा का आवाहन करके जो है आप पूजन आदि जो है वो आप शंख पात्र में कर सकते हैं। वैसे छोटे वाले शंख पात्र है तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, बड़ा वाला अगर जो है जल शंख या फिर शंख आपके पास जो भी है जिसे आप बजाते नहीं हैं, अगर बजाते हैं वो वाले शंख से नहीं होगा, बजाने वाले शंख में भी आप कर सकते हैं, पर वो आप जैसे कि मैंने जल शंख का जो वीडियो आप लोगों को बताया है कि अगर आपके पास एक से अधिक जो है बजाने वाले शंख भी है तो उससे आप Aarti कर सकते हैं, उसे जल पूर्ण करते हुए। तो पूजा में भी जो है बिल्कुल सेम ही विषय है कि बजाने वाले शंख में भी जो है आप जल भरकर जो है आप पूजन कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। और जल शंख है, जल शंख है तो वो तो और भी अच्छी बात है, पर बजाने वाले शंख में भी किया जा सकता है, कोई समस्या उसमें नहीं है। वहाँ पर भी गंगे च यमुने चैव इस प्रकार से ही जो है आपको माँ गंगा का आवाहन करते हुए, सारे तीर्थों के जलों के आवाहन करते हुए, सप्तनदी के आवाहन करते हुए ही जो है आपको पूजन करना है। अब इसमें आपको सामग्री क्या क्या चाहिए? सामग्री देखिए, आप सरलता से पूजा कर रहे हैं, आप घर पे या फिर जो है घाट किनारे जाकर जो है आप सरलता से पूजन कर रहे हैं, तो उसमें जो है जैसे कि आप सिंदूर, चंदन, पुष्प, पत्र, अक्षत, उसके साथ साथ धूप, उसके साथ साथ जो है आप जो फल आदि है, जैसे कि नारियल, इस समय आम का समय होता है तो आम जो है वो आप रख लीजिए, और उसके साथ साथ कुछ शर्करा आदि जो है वो आप रख लीजिए। इसके साथ साथ दीपमाला, गंगा पूजन में जो है ना दीपमाला देना ज़रूरी होता है। आप 21 दीपमाला दीजिए, आप जो है बहुत सारे लोग 12 दीपमाला देते हैं तो वो भी दे सकते हैं, 21 या कम से कम जो है 7 दीपमाला जो है ये आप प्रदान कीजिए। घृत के आप दे सकते हैं या फिर तेल के बाती से भी जो है आप ये दीपमाला प्रज्वलन करके जो है माँ गंगा को आप दे सकते हैं। देखिए एक विषय मैं आप लोगों को कहूँगा, बहुत सारे लोग जो है जल में दीप आदि जो है एक अलग प्रकार से दे देते हैं, उससे जो होता है ना जल में कई समय जो है कई प्रकार की गंदगी होते हैं, तो आप घाट के किनारे उसे जलाइए।
और घाट के किनारे जलाइए और घर पे जैसे कि पूजन कर रहे हैं तो एक थाली में आप उसे जलाइए। घाट के किनारे अगर आप जलाते हैं तो वो ही सबसे ज़्यादा सही होता है, वही सबसे ज़्यादा सही होता है दोस्तों। कभी भी जो है ये चीज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि पानी में जो है ये सारी चीज़ें, बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ वो करते हैं, पानी में वो जो है नारियल की उस प्रकार की चीज़ों को लेकर जो है वो देते हैं, उसमें जो है वो दीपादि जलाते हैं। ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगता है। आप घाट किनारे ही जो है एक थाली में या फिर जो है केले के पत्ते आप ले लीजिए, उसके ऊपर आप जो है प्रज्वलन करके रखिए। तो घर पे भी जो है एक थाली में इस प्रकार से जो है आप 21 दीप जला लीजिए या 7 दीप जो है वो प्रज्वलन कर लीजिए। इसके साथ साथ जो है धुनुची धूप से आपको पंच दीपक हो, सप्त दीपक हो, घृत बाती से, तेल के बाती से जो है दीप प्रज्वलन करते हुए अब आपको जो है माँ गंगा की मतलब पूजा आपने कर ली, आपने पूजा जो है पूजा आप पंचोपचार में ही करिए, पूजा आप जो है पंचोपचार में करिए और जो थोड़ा विस्तृत करना चाहते हैं वो दशोपचार में करिए, पंचोपचार में करिए और दशोपचार में। जब भी आप गंगा पूजन करें तो हमेशा जो है काशी विश्वनाथ और माता पार्वती के यानी माँ अन्नपूर्णा की पूजा भी करना चाहिए और श्री लक्ष्मी नारायण की पूजा भी करना चाहिए। ये जो है ये बहुत शुभ होता है। ये जो अगर आप ये करते हैं ना तो ये बहुत कंप्लीट होता है, माना जाता है कि ये पूरा कंप्लीट होता है। तो इस प्रकार से सभी के आप पंचोपचार से पूजा कर लीजिए। उसके बाद जो है आप ये धुनुची धूप से और सप्त दीपक या फिर पंच दीपक के साथ Aarti करिए। माँ गंगा को जो है आप व्यजन करिए, व्यजन जैसे कि किए जाते हैं। अगर आप जो है वाराणसी के तरह जो है, वाराणसी की तरह जो है अगर आप Aarti करना चाहते हैं तो उस तरह भी आप Aarti कर सकते हैं, जैसे कि धुनुची धूप से, उसके साथ साथ जैसे कि दीपमाला से, कर्पूर से, उसके बाद जो है व्यजन आदि के साथ जो है आप माँ की अगर Aarti करना चाहते हैं तो वो भी आप जो है बिल्कुल कर सकते हैं। उस तरह से भी जो है आप माँ गंगा की आप Aarti कर सकते हैं। हमारे पुराने वाले मैंने एक वीडियो में जो है वो आप लोगों के लिए बनाया है कि किस प्रकार से माँ गंगा की Aarti और पूजन आप करेंगे घर पर, तो वो वाले वीडियो आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से Aarti आदि आपने कर दी है। इसके बाद आप जो है आप संपूर्ण पूजा समर्पण कर दीजिए। पुष्प आदि लेकर जो है आप पूरे पूजन जो है समर्पण कर दीजिए। और जो भी आपका प्रसाद आदि है सबको जो है, एक चीज़ मैं आप सभी को कहता हूँ, बहुत सारे आप लोग ये नहीं करते हैं, Aarti लेकर भी, Aarti के थाल, आप अगर फ्लैट में रहते, घर में रहते तो Aarti के थाल लेकर भी सभी के पास जाना चाहिए। वही जो है प्रथम प्रसाद होता है वो सभी को देना चाहिए। और उसके बाद जो है जो भी सारे फल मूल आदि जो कुछ भी है वो सारे प्रसाद जो है वो आप दे सकते हैं।
और इस दिन अगर आप मान लीजिए कि आप अपने गृह देवता को जो है कुछ विशेष भोग आदि देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। आप धूप नैवेद्यम या धूप भोग अगर आप देना चाहते हैं तो आप वो दे सकते हैं। वो देते हुए जो है आप धूप दीप आदि के साथ जो है आप विशेष Aarti आप अवश्य करिए दोस्तों। ये जो है ये बहुत शुभ होगा। केवल Aarti से अगर आप जो है माँ गंगा की पूजा करना चाहते हैं तो उसमें जैसे कि आप माँ गंगा के आपने गंध पुष्प से पूजन कर लिए, उसके बाद जो है आप माँ को एक नारियल अर्पण कर दीजिए और फिर जो है धूप से, दीप से, कपूर से और पुष्प से, चामर आदि से जो है आप माँ की Aarti करिए। मतलब थोड़ा विस्तृत में Aarti करिए। Aarti जो आप करेंगे वो थोड़ा आप विस्तृत में करिए। आप मान लीजिए पहले आपने जो है धुनुची धूप से आपने Aarti की, उसके बाद जो है घृत के आपने सप्त दीपक से Aarti की, उसके बाद एक पंच दीपक से आपने Aarti की, उसके बाद जो है आप जो कि पुष्प से आपने Aarti की है, उसके बाद जो है चामर आदि पंखे आदि से जो है आपने Aarti की है। तो इस प्रकार से थोड़ा विस्तृत में Aarti करते हुए भी जो है आप माँ गंगा की पूजन कर सकते हैं। केवल Aarti से ही जो है पूजन किया जा सकता है, तो वो इस तरह से आप कर सकते हैं दोस्तों। तो ये था किस प्रकार से आप जो है Ganga Dussehra के दिन जो है माँ गंगा के आप सरलता से पूजन Aarti करेंगे। तो मुझे लगता है आप लोगों को ये विषय जो है वो समझ में आ गया है। अगर इस बारे में आप लोगों का कोई सवाल आदि है या तो मुझे आप कमेंट्स करके बोल सकते हैं या फिर जो है मुझे मेल भी कर सकते हैं। एक विषय हाँ मुझे अभी याद आया, बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत सारे तो नहीं, दो लोगों ने शायद जो है एक मेल किया था। पिछले साल भी मैंने ये बता दिया था और इस साल भी एक जन ने ये मेल भेजा है कि माँ गंगा की पूजा क्या हम जो है कलश स्थापना करके भी कर सकते हैं? हाँ, कर सकते हैं, कोई समस्या उसमें नहीं है। आप जो है कलश स्थापना करते हुए भी अपने घर पे जो है आप माँ गंगा की पूजन आप कर सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।